बीजेपी सांसत कोशल कुमार के बेटे आयूश का कहना है कि उन्होंने खुद पर गोली नहीं चलवाई थी आयूश ने का कि खुद पर गोली चलवाने का रिस्क नहीं ले सकता था क्योंकि थोड़ा साबी इधर उधर हो जाता तो जान भी जा सकती थी खुद पर गोली चलवाने वाले मोहनलाल गंद से बीजेपी सांसत कोशल किशोर के बेटे आयूश का एक वीडियो सामने आया है कई दिनों से फरार चल रहे है आयूश ने वीडियो संदेश में अपनी पत्नी अंकिता पर गंफीर आरोप लगाए है आयूश का कहना है कि उसने खुद पर गोली नहीं चलवाई थी आयूश ने कहा कि खुद पर गोली चलवाने का रिस्ट नहीं ले सकता था क्योंकि थोड़ा सा भी इधर उदर हो जाता तो मेरी जान भी जा सकती थी आयूश ने कहा कि पत्नी अंकिता ने हनी ट्रैप के जरीए फसाया ऐसा वह कई अन्य लोगों के साथ भी कर चुकी है आयूश ने वीडियो में कहा कि वह लखनव आ रहे हैं और वह सरेंडर भी करेगा आयूश की मांग है कि पिलिस पत्नी अंकिता से भी पूच्टाश करे वह सारे सवालों के जवाब देने को तैयार है पुलिस हम दोनों को आमने सामने बैठा कर पूच्टाश करे आयूश ने अंकिता और उसके परिजनों पर गम फीर आरोप लगाए हैं उसका कहना है कि साथ महीने पहले मेरी अंकिता से मुलाकात हुई थी फिर दूसरे दिन वह मुझसे फिजिकल हो गए और शादी का दबाओ बनाने लगी। मैं उसके प्यार में पागल था इस देगरवालों के खिलाफ जाकर शादी कर लिया। बहर तलब है कि राज़ानी लखनों में मंगलवार देराथ भाजपा सांसत कोशल किशोर और विधायक जदेवी के बेटे आयुश किशोर को बाइक सवार बदमाशों ने गोली मार दी थी। सूत्रों के मताबिक सांसत के बेटे की लाइसंसी पिस्टिल से ही गोली चली थी। इस सलसिले में सांसत पुत्र आयुश के साले आदर्श को हिरासत में लेकर पुलिस पूस्ताज जारी है। गोली आयुश के सीने में लगी है और आज आयुश ने एक वीडियो जारी कर अपनी पत्नी पर गोली चलवाने के गंभीरा रोप लगाए हैं। देखिए आप भी आयुश द्वारा जारी किया गया बिच्जी। करने के लिए तैयार हूँ। करने के लिए इस लीडियों करता हैं।